हेलो एवरीवन, आज का हमारा topic BA BSc third year six sem linear algebra exercise 1.2। Exercise 1.2 के अंदर आज हम सब स्पेसेस को सीखने वाले हैं। जी हाँ, सब स्पेस को सीखे उससे पहले हमारे पास Vector space की कुछ जनरल प्रॉपर्टीज हैं, उनको देख लेते हैं। ठीक है, तो हमारे पास some general properties of vector space. First property हमारे पास, अगर ए की और जीरो की मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा जो आंसर आता है वो जीरो के इक्वल आना चाहिए। और जो रेड कलर से नोट कर रखा है इसका मतलब है कि ये जीरो हमारे पास वी से बिलोंग करता है। ठीक है, अगर हम किसी जीरो वेक्टर की किसी भी स्केलर से, नॉन जीरो स्केलर से या जीरो स्केलर से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा जो आंसर आएगा वो आंसर जीरो वेक्टर आना चाहिए, राइट। ठीक है, फिर अग, अगर हमारे पास जीरो की मल्टीप्लाई यू के साथ करते हैं और यू हमारे पास वी से बिलोंग करता है, ठीक है जी, और जीरो हमारे पास कोई स्केलर नंबर है, तो इसका आंसर भी हमारे पास क्या आना चाहिए, जीरो वेक्टर आना चाहिए, राइट। क्या आना चाहिए, जीरो वेक्टर आना चाहिए, इस बात को ध्यान रखना। ठीक है, फिर नेक्स्ट हमारे पास माइनस वन की मल्टीप्लाई अगर यू के साथ करते हैं तो मेरा आंसर क्या आना चाहिए, माइनस यू आना चाहिए, जहां पे यू किससे बिलोंग करेगा, वी से बिलोंग करेगा। फिर ए की मल्टीप्लाई माइनस यू से करें या ए की मल्टीप्लाई यू से करें, बाहर माइनस लगा दे, ठीक है, या माइनस ए की मल्टीप्लाई यू के साथ करें, तो ये हमारे पास कुछ आपको दिख रहा होगा ये प्रॉपर्टी हमारे पास कुछ एसोसिएटिव टाइप की लग रही है। ठीक है, उसके अंदर हम क्या करते हैं, ग्रुपिंग ही करते हैं। तो यहाँ पे पहले यू पे कर दिया काम, फिर दोनों को ब्रैकेट में कर लिया, माइनस बाहर हो गया, फिर माइनस ए को ब्रैकेट में कर लिया, यू बाहर हो गया। इन तीनों का आंसर क्या आता है, सेम आता है, जहां पे जो ए है वो एफ से बिलोंग करता है, जो यू है हमारा वो वी से बिलोंग करता है। ठीक है, फिर a into u minus v हमारे पास क्या होता था, a into u plus v होता है। ठीक है, तो माइनस we आ जाए तो क्या फर्क पड़ता है, तो a into u minus v हमारा आंसर क्या आना चाहिए, ए यू माइनस के a v for all a belongs to F and u v belongs to V के। ठीक है जी, यहाँ पे हमारे पास क्या हो सकता है, जो माइनस वन है वो हमारे पास स्केलर नंबर हो सकता है यहाँ पे, राइट। तो नेक्स्ट हमारे पास ए यू की मल्टीप्लाई अगर जीरो वेक्टर आती है तो इसका मतलब क्या होगा, या तो ए जीरो होगा या फिर यू वेक्टर हमारे पास क्या होगा, जीरो होगा। ठीक है जी, क्या है मतलब यहाँ पे अगर ए यू की मल्टीप्लाई जीरो आती है तो इट मीन्स या तो ए जीरो के इक्वल होगा या फिर यू जीरो के इक्वल होगा, राइट। अगर a u is equal to b u है एंड यू हमारे पास नॉन जीरो है, ठीक है, क्या यू नॉन जीरो है, नॉन जीरो है तो हम यहाँ से जो आंसर आएगा वो हमारा a is equal to b आ जाएगा। ठीक है, नॉन जीरो है तो हम उसको डिवाइड कर सकते हैं, तो यू से यू डिवाइड, यू से डिवाइड करेंगे बोथ साइड तो हमारा आंसर क्या बनेगा, a is equal to b बन जाएगा। ठीक है, a u is equal to a v है और ए नॉन जीरो है तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, u is equal to v आ जाएगा, राइट। ये हो गई हमारे पास यहाँ पे सम जनरल प्रॉपर्टीज। ठीक है, ये हमने यूनिवर्स के हेल्प से यहाँ से हटा दिया क्योंकि हमारे पास जो Vector space होता है वो एबिलियन भी होता है विद रिस्पेक्ट टू एडिशन। ठीक है जी, तो इसके बाद बात करेंगे हम सब स्पेस की कि सब स्पेस क्या होता है।
और उसको हम कैसे चेक करेंगे कि हमारे पास अगर कोई सबसेट दिया हुआ है तो subspace बनाएगा कि नहीं बनाएगा, इस चीज़ को हम चेक कैसे करेंगे उसकी बात भी करेंगे और फिर अपनी एक्सरसाइज के क्वेश्चंस को सोल्व भी करेंगे। तो बात करते हैं subspace की। subspace के लिए हमारे पास क्या होना चाहिए, एक नॉन एम्प्टी सबसेट होना चाहिए, ठीक है जी। Let a non empty subset W is said to be a non-empty subset W of vector space VF of vector space VF is said to be is said to form a subspace, it's said to form subspace कब बनाएगा, if W is itself a vector space of V over F with same addition and scalar multiplication operations, ठीक है जी। जो हमारे पास वेक्टर के अंदर ऑपरेशन दिए होंगे उसी के अकॉर्डिंग हमारे पास W भी क्या करना चाहिए, एक Vector space बनाना चाहिए खुद का, ठीक है जी। Vector space बन जाएगा तो मतलब क्या हो जाएगा वहाँ पे, वो subspace बन जाएगा, ठीक है। सबसे पहले चीज़ क्या होनी चाहिए वहाँ पे, नॉन एम्प्टी सबसेट होना चाहिए, ठीक है जी। क्या होना चाहिए, नॉन एम्प्टी। अगर एम्प्टी हो गया तो ट्रिवियल ट्रू हो जाएगा, ठीक है। तो a non empty subset W vector space V F is said to form a vector space, said to form a subspace, ठीक है। क्या बनाएगा, subspace बनाएगा if W is itself a vector space of V, ठीक है जी। W क्या होना चाहिए, खुद एक Vector space होना चाहिए V का ओवर F पे with same addition and scalar multiplication operation, ठीक है। इनके रिस्पेक्ट में क्या बनना चाहिए, वो खुद भी एक क्या बनना चाहिए, एक subspace बनना चाहिए, खुद भी एक Vector space बनना चाहिए, ठीक है। तो बात करते हैं यहाँ पे एग्जाम्पल की। तो मान लेते हैं W हमारे पास क्या है, ए जीरो जीरो, जहाँ पे ए बिलोंग्स करता है आर से। डब्ल्यू लेते हैं हम यहाँ से ए बी जीरो, जहाँ पे ए बी बिलोंग्स करते हैं आर से। तो यहाँ पे जो डब्ल्यू वन होगा वो हमारे पास क्या होगा, W one is subspace of W two. जो डब्ल्यू वन है वो हमारे पास क्या है, डब्ल्यू टू का subspace है। आल्सो जो डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू है and W one W two is a subspace of V three R, ठीक है जी। ये हमारे पास इसका subspace है। डब्ल्यू वन subspace है डब्ल्यू टू का, और डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू दोनों subspace किसके हैं, ये subspace हमारे पास वी थ्री आर के हैं, ठीक है। ये हमारे पास हुई यहाँ पे vector space, vector subspace की डेफिनेशन, ठीक है। अब यहाँ पे हमारे पास नल स्पेस या जीरो subspace, जिसके अंदर हमारे पास क्या हो, जीरो वेक्टर हो, ठीक है। Null space, zero space and entire space V, जो हमारे पास कंप्लीट वी है वो क्या बनाता है, is a subspace and are called, कौन से subspace हमारे पास बनेंगे, ट्रिवियल, ट्रिवियल subspace, ठीक है जी। इनको हम क्या बोलते हैं, जीरो स्पेस को और वी को, वी एंटायर वी को हम बोलते हैं ट्रिवियल subspace, या फिर इसको बोलते हैं इम्प्रॉपर subspace, ठीक है, और इम्प्रॉपर, ये हमारे पास क्या हो जाते हैं, इम्प्रॉपर subspace. इनके अलावा जो subspace बनेंगे वो हमारे पास क्या कहलाएँगे, प्रॉपर subspace कहलाएँगे, ठीक है। अब हमारे पास एनी लाइन, एक पॉइंट है important, any line L in R N, ठीक है, एन डबल के अंदर कोई भी एक लाइन है which passes through origin always a subspace, वो हमारे पास क्या होगी, subspace होगी, ठीक है जी। जो लाइन हमारे पास क्या हो, जीरो से पास करते हो। एग्जाम्पल की बात करते हैं तो मान लेते हैं टू एक्स प्लस के three y is equal to zero. यहाँ पे एक्स के प्लेस पे जीरो पुट करो, वाई के प्लेस पे जीरो पुट करो, आंसर क्या आएगा, जीरो आएगा। और ले लेते हैं टू एक्स प्लस के फाइव वाई प्लस के सेवन वाई सेवन जेड is equal to zero. तो यहाँ पे एक्स के प्लेस पे जीरो पुट करो, वाई के प्लेस पे जीरो पुट करो, जेड के प्लेस पे जीरो पुट करो, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या आता है, जीरो के इक्वल आता है, राइट हैंड साइड जीरो के इक्वल आ जाता है, ठीक है जी। आंसर क्या आता है, जीरो के इक्वल आता है। तो उस केस में ये हमारे पास क्या बनाएंगे, subspace बनाएंगे। अगर आपको एमसीक्यूज के अंदर कोई क्वेश्चन आता है इस टाइप से कि आपको टू एक्स प्लस के three y equal to zero दे रखा है और एक्स वाई बिलोंग्स करते हैं आर से, तो आपको वहाँ पे सोचना भी नहीं पड़ेगा। आपको पता है कि जो लाइन है अगर जीरो से पास करते है, ओरिजिन से पास करती है, तो हमारा जो सबसेट है वो क्या बनाएगा, subspace बनाएगा, ठीक है। आपको क्या करना है, जनरली यहाँ पे जीरो जीरो पुट करके चेक कर लेना है, उसका आंसर अगर जीरो बन जाता है तो हमारे पास क्या आता है, वो vector subspace बन जाता है, ठीक है। ये हो गया हमारे पास यहाँ पे। अब इसको चेक कैसे करेंगे, क्या हम चेक करने के लिए दस की दस प्रॉपर्टी यूज करेंगे? जो प्रॉपर्टी हमने Vector space के लिए काम किए था, दस प्रॉपर्टी चेक की थी, पांच तो हमारे पास एबेलियन ग्रुप की प्रॉपर्टी थी, ठीक है। फिर उसके बाद हमारे पास पांच प्रॉपर्टी स्केलर मल्टीप्लिकेशन के रिस्पेक्ट में थी। क्या हम वे पांच की पांच प्रॉपर्टी चेक करेंगे यहाँ पे? नहीं, हम यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ दो प्रॉपर्टी चेक करेंगे, एक तो स्केलर मल्टीप्लिकेशन और एक वेक्टर एडिशन, ठीक है जी। तो subspace के लिए दूसरी डेफिनेशन हमारे पास हो जाती है यहाँ पे, a non-empty subset W, a vector space VF is said to form a subspace of V over F if AU plus KBV belongs to W, where AB belongs to F and UV belongs to W। ठीक है जी, ये हमारे पास है AU प्लस के बी वी, ये हमारे पास क्या है, एक कॉम्बिनेशन है। किसका कॉम्बिनेशन हमारे पास, ये वेक्टर एडिशन का है और स्केलर मल्टीप्लिकेशन का। मान लो मैं यहाँ पे क्या करूं, ए को और बी को वन पुट कर दूं, तो मेरे पास क्या बनेगा, ये u plus v belongs to W, हाँ जी, ठीक है। मान लो यहाँ पे बी को जीरो पुट कर दूं तो ये क्या बनेगा मेरे पास, A U belongs to W, ठीक है। यहाँ पे ए को जीरो पुट कर दूं तो क्या बना मेरे पास, B V belongs to W. तो ये प्रॉपर, ये क्या हमारे पास स्केलर मल्टीप्लिकेशन ही तो है, ये क्या हमारे पास वेक्टर एडिशन ही तो है, ठीक है जी। आप चाहो तो दो अलग-अलग प्रॉपर्टी भी शो कर सकते हो कि एक बार उसको क्या करो, वेक्टर एडिशन चेक करो उसका, ठीक है। फिर उसके बाद उसका स्केलर मल्टीप्लिकेशन चेक करो, दोनों प्रॉपर्टी होल्ड कर गई तो हम कह देंगे कि जो वेक्टर जो हमारा सबसेट है वो क्या बनाता है, subspace बनाता है, ठीक है। अदरवाइज हम क्या करेंगे, सिर्फ इन दोनों की combined property A U plus के B V belongs to W, इसका जो आंसर है वो हमारे पास डब्ल्यू के अंदर से ही आना चाहिए। अगर डब्ल्यू के अंदर से नहीं आता है तो वो सबसेट subspace नहीं बनाएगा, ठीक है। जहाँ पे ए बी तो हमारे पास क्या स्केलर है, एफ से आते हैं, और यू और वी हमारे पास डब्ल्यू से आते हैं, ठीक है जी। ये हमारे पास हुई यहाँ पे subspace की डेफिनेशन। इसके बाद हमारे पास कुछ थ्योरम्स हैं, उनका प्रूफ तो मैं नहीं करा रहा अभी, ठीक है। आप कहोगे तो उनका प्रूफ भी करा दिया जाएगा। फिलहाल हम बात करेंगे एक्सरसाइज की, तो उसके लिए हमारे पास दो तीन रिजल्ट्स हैं। जो हमारे पास इंटरसेक्शन होती है, यानी W one intersection W two, ये भी हमारे पास क्या बनाती है, subspace बनाती है, ठीक है। क्या बनाएगी ये, subspace. W one W two करो या W one intersection W two intersection W three intersection W four and so on intersection W N, जितने भी हमारे पास इंटरसेक्शन की फैमिली बनेगी हमारे पास, वो सभी की सभी क्या बनाती है, subspace बनाती है, ठीक है। बट क्या यूनियन भी बनाएगी? नहीं। तो W one union W two ये हमारे पास डब्ल्यू से बिलोंग नहीं करती है, ठीक है। ये क्या आएगा यहाँ पे, मे और मे नॉट, ये बना भी सकते नहीं भी बना सकते, इन जनरल ये नहीं बनाएगी। क्यों नहीं बनाएगी उसकी बात करते हैं। मान लेते हैं मैं डब्ल्यू लेता हूँ यहाँ से, डब्ल्यू वन ले लिया मैंने यहाँ पे ए जीरो जीरो, ठीक है, जहाँ पे ए बिलोंग्स करता है हमारे पास आर से, और डब्ल्यू टू ले लिया मैंने यहाँ पे जीरो बी जीरो, जहाँ पे बी बिलोंग्स करता है मेरे पास आर से, ठीक है। ये हमारे पास है, हमें चेक करना है क्या इनकी यूनियन subspace बनाती है या नहीं बनाती, ठीक है जी। चेक क्या करना है, W one union W two, ये subspace बनाएगी कि नहीं बनाएगी, राइट। तो अब देखो यहाँ से हमारे पास डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू, हमें दो प्रॉपर्टी चेक करनी है, कौन सी कौन सी, एक तो वेक्टर एडिशन और दूसरे हमारे पास स्केलर मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। तो मान लेते हैं कि जो यू वी है वो बिलोंग्स करता है W one union W two से, ठीक है। तो यू किससे बिलोंग करता है, यू बिलोंग करेगा डब्ल्यू वन से और वी बिलोंग्स करता है डब्ल्यू टू से, ऐसा मान के चलते हैं यहाँ पे, ठीक है जी। तो अब यहाँ पे यू प्लस वी करेंगे तो मेरे पास क्या आएगा, ठीक है जी। अगर मैं इनको ऐड करता हूँ ए जीरो जीरो को, ठीक है, प्लस के जीरो बी जीरो को ऐड करता हूँ तो आंसर मेरे पास आता है ए बी जीरो, बट ये तो मेरे पास डब्ल्यू से बिलोंग ही नहीं करता, ठीक है, डब्ल्यू से बिलोंग ही नहीं करता मेरे पास ये, ठीक है। जो भी ये आंसर मेरे पास बना है कि U plus V doesn't belongs to W one and W two. देखो यहाँ पे मेरे पास क्या है, पहला नॉन जीरो है, फिर दो जीरो है, यहाँ पे तो फर्स्ट नॉन जीरो है, फिर सेकंड नॉन जीरो है, यहाँ पे फर्स्ट और थर्ड पे जीरो होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे तो नॉन जीरो है, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या है, subspace नहीं बनाएगा। किसके रिस्पेक्ट में, वेक्टर एडिशन की प्रॉपर्टी हमारे पास क्या हो जाएगी यहाँ पे, फेल कर देगी इसको, ठीक है जी। तो अब बात करते हैं अपने एक्सरसाइज के क्वेश्चंस की। ये बन, अब बात आती है यहाँ पे कि यूनियन बनाएगा कब, ये यहाँ पे यूनियन बना भी सकता है और नहीं भी बना सकता है। तो बना सकता है तो बनाएगा कब, बात उसकी आती है। ये तब बनाएगा अगर हमारे पास डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू के अंदर कंटेन करता हो या डब्ल्यू टू डब्ल्यू वन के अंदर कंटेन करता हो, ठीक है जी। W one contain W two and W two contain W one, ठीक है। तो तब हमारे पास क्या बनाता है, ये subspace बनाता है, जब एक दूसरे के अंदर कंटेन करते हैं। तो अब बात करते हैं अपने क्वेश्चंस की। तो हमारे पास first question, let V be a vector space of R cube, ठीक है। Examine whether the following are subspaces of V और नॉट। हमें चेक करना है कि इनमें subspace बनाता है कि नहीं बनाता है। अब जो मैंने एक प्रॉपर्टी बताई आपको, उसको देखते ही आप यहाँ से डायरेक्ट बता सकते हो कि ये subspace बनाएगा कि नहीं बनाएगा, ठीक है। तो X Y Z belongs to R, ये हमारे पास है फर्स्ट। तो उसको देखो ध्यान से, जो हमारे पास सब सेट दिया हुआ है डब्ल्यू, ये थ्री एक्स प्लस के वाई माइनस के जेड, क्या ये subspace बनाता है कि नहीं बनाता है। तो हमने क्या कहा था कि जो लाइन होती है ओरिजिन से पास करती है वो हमेशा क्या बनाएगी, subspace बनाएगी। तो देखो यहाँ पे क्या लाइन है, ये लाइन की इक्वेशन है थ्री एक्स प्लस के वाई माइनस के Z is equal to zero. तो देखो यहाँ से हमारे पास एक्स के प्लेस पे जीरो पुट करो, वाई के प्लेस पे जीरो पुट करो, जेड के प्लेस पे जीरो पुट करो, तो आंसर हमारे पास क्या आता है, जीरो आता है। तो ये हमारे पास क्या बनाएगा, subspace बनाएगा। ये हमने चेक तो कर लिया, अब इसको प्रूफ भी करना है, ठीक है। तो इसको प्रूफ करते हैं। तो देखो यहाँ से एक्स वाई जेड ये हमारे पास दे रखे हैं, तो जो हम वेक्टर चूज करेंगे वो यहाँ से चूज करेंगे, ठीक है जी। Let u is equal to मैंने ले लिया यहाँ से x one y one z one and v ले लेता हूँ मैं यहाँ से x two y two z two. ये किससे बिलोंग करते हैं, डब्ल्यू से बिलोंग करते हैं, ठीक है जी। ये हमारे पास डब्ल्यू से बिलोंग करते हैं। और मान लेते हैं यहाँ पे अल्फा बीटा या ए बी, ठीक है।
A B belongs to F हमारे पास क्या है, आर, फील्ड हमारे पास आर दे रखे हैं यहाँ पे, आर यहाँ पे vector space of R cube, ठीक है जी। A B belongs to R cube, therefore तो प्रॉपर्टी यूज करेंगे ए यू प्लस के बी वी, ठीक है। subspace चेक करने के लिए हम एक प्रॉपर्टी चेक कर लेंगे, ए यू प्लस के बी वी। तो ए की मल्टीप्लाई यू के साथ करेंगे, यू हमारे पास है X one Y one Z one plus के बी की मल्टीप्लाई करेंगे वी के साथ, X two Y two Z two, ठीक है। अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये A X one A Y one A Z one plus के B X two B Y two B Z two, ठीक है। तो अब देखो जब इनको ऐड करते हैं कंपोनेंट्स को हम, तो कंपोनेंट वाइज ऐड करेंगे। देखो फर्स्ट को फर्स्ट को कोऑर्डिनेट इसका coordinate wise addition A X one plus के बी एक्स टू, फिर ए वाई वन प्लस के बी वाई टू, फिर ए जेड वन प्लस के बी जेड टू, ठीक है। ये हमारे पास आ गया। इसको मान लेते हैं कि हमारे पास क्या है, इक्वेशन नंबर वन, राइट। देखो अब ध्यान से डेफिनेशन यहाँ पे क्या थी कि एक्स वाई जेड थे हमारे पास, कंडीशन क्या अप्लाई की है कि थ्री एक्स इसके मल्टीप्लाई थ्री के साथ करो, इसके मल्टीप्लाई वन के साथ और इसके मल्टीप्लाई माइनस वन के साथ करके इनको ऐड कर दो, तो हमारा आंसर क्या आ जाए, जीरो के इक्वल आ जाए, ठीक है। तो हमने इनको सिंप्लीफाई किया यहाँ से, तो क्या मैं इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दूं, इसको डायरेक्ट ऐड कर दूं, इसको माइनस वन से मल्टीप्लाई करके यहाँ ऐड कर दूं, तो मेरा आंसर क्या आना चाहिए, जीरो के इक्वल आना चाहिए। अगर जीरो आ जाता है तो ये हमारे पास क्या बनाएगा, subspace बनाएगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे ये लिया था A B belongs to R, then यहाँ पे कंडीशन लिख लेते हैं, क्योंकि हमने X one Y one Z one लिया था, तो कंडीशन क्या बनेगी, थ्री एक्स वन प्लस के वाई वन माइनस के Z one is equal to zero and three X two plus के वाई टू माइनस के Z two is equal to zero, ठीक है। ये हमारे पास कंडीशन हो गई यहाँ से, क्योंकि एक्स वाई जेड था तो कंडीशन ये थी, तो X one Y one Z one होगा तो कंडीशन हमारे पास ये बन जाएगी, X two Y two Z two होगा तो कंडीशन हमारे पास ये बन जाएगी। जस्ट हमने क्या किया, एक्स वाई जेड को इनसे रिप्लेस कर दिया तो हमारे पास ये बन गया, ठीक है। नाउ ये कंडीशन एक्स वाई जेड है तो एक्स पे तीन से मल्टीप्लाई करना है, फिर वाई ऐड करना है, फिर माइनस जेड करना है। तो हम काम हमने इसको सिंप्लीफाई किया है, तो इस चीज़ पे हम क्या करेंगे, ये अप्लाई करेंगे, तो थ्री के मल्टीप्लाई करेंगे इसके साथ, ए एक्स वन प्लस के बी एक्स टू, ठीक है जी। फिर प्लस वाई ऐड करेंगे, ए वाई वन प्लस के बी वाई टू, ठीक है जी। फिर माइनस के ए जेड वन प्लस के बी जेड टू, ठीक है, ये हमारे पास है और इज इक्वल टू क्या, जीरो।
तो इसका आंसर अगर जीरो के इक्वल आ जाता है, अगर ये हमारे पास सेटिस्फाई कर देती है, ओरिजिन से पास हो जाती है, तो हम कहेंगे इसको कि ये हमारे पास क्या बनाता है, subspace बनाता है। ठीक है जी, तो करते हैं multiply, three A x one plus के three B x two plus के ए वाई वन प्लस के बी वाई टू माइनस के ए जेड वन माइनस के B Z two is equal to zero. ठीक है, तो अब हमें यहाँ से क्या चाहिए, x one y one Z one, यानी x one y one Z one, इस कंडीशन का हम यूज कर सकें तो क्या करेंगे, x one y one Z one के टर्म्स को एक साथ कर लेंगे। तो यहाँ से थ्री ए एक्स वन, फिर यहाँ से प्लस के ए वाई वन, फिर यहाँ से माइनस के, एक सेकेंड हमारे पास ए जेड वन, ठीक है, ओके, प्लस के फिर three B x two plus के बी वाई टू माइनस के बी जेड टू, ठीक है जी, इज इक्वल टू जीरो। अब यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, ए ए ए, तो ए कॉमन निकाल दें, अंदर बचेगा थ्री एक्स वन प्लस के वाई वन माइनस के जेड वन प्लस के यहाँ से बी कॉमन निकाल दें तो थ्री एक्स टू प्लस के वाई टू माइनस के Z two is equal to zero. ठीक है जी, ये हमारे पास बन गया, लेकिन इसकी वैल्यू हमारे पास क्या है, जीरो के इक्वल, इसकी वैल्यू हमारे पास क्या है, जीरो के इक्वल। ठीक है, तो मैं यहाँ से क्या लिख सकता हूँ, ए इंटू जीरो प्लस के B into zero is equal to zero. ठीक है जी, ये हमारे पास इक्वेशन नंबर टू आ गई। तो therefore from equation one and two से तो हमारे पास क्या है, ए यू प्लस के B V belongs to W where U V belongs to W. ठीक है जी, ये हमारे पास आ गया। तो यहाँ पे क्या बनाएगा ये, hence W is a subspace. ठीक है, हो गया हमारे पास इतना काम। देखो हमें जस्ट इतना काम करना और subspace हमारा चेक हो गया। हमने आठ प्रॉपर्टी चेक नहीं करनी, हमने सिर्फ दो प्रॉपर्टी चेक करनी है, एक तो वेक्टर एडिशन के रिस्पेक्ट में क्लोजर प्रॉपर्टी और एक स्केलर मल्टीप्लिकेशन के रिस्पेक्ट में क्लोजर प्रॉपर्टी। वे क्लोज हो जाते हैं तो हम कह देंगे जो सबसेट है हमारा वो क्या बनाता है, subspace बनाता है। ठीक है, जल्दी से नोट कीजिए, फिर बात करते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट की। इसको ध्यान से समझिएगा, क्वेश्चन फिर आपको करने हैं। ठीक है, तो अब बात करते हैं इसके सेकंड पार्ट की।
W is equal to X Y Z such that x plus y minus z is equal to 0, 2x plus 3y minus z is equal to 0, x y z belongs to R। ठीक है, ये हमारे पास है, इसको हमें चेक करना है। तो देखो ध्यान से देखते ही आपको पता चल जाएगा कि ये Vector space बनाएगा कि नहीं बनाएगा, यानी subspace बनाएगा कि नहीं। तो देखो ये क्या है, लाइन की इक्वेशन है, ओरिजिन से पास करती है, ठीक है, यहाँ पे कोई कांस्टेंट नहीं है एक्स्ट्रा। ये भी लाइन की इक्वेशन है, ओरिजिन से पास करती है, यहाँ पे कोई कांस्टेंट नहीं है एक्स्ट्रा, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या बनाएगा, subspace बनाएगा। तो चलिए इसको प्रूफ करते हैं। लेट यू ले लेते हैं हम कहाँ से, यहाँ से, ठीक है जी, कहाँ से लेना है, यहाँ से। तो हमारे पास क्या बनेगा, X one Y one Z one, and V ले लेते हैं फिर यहीं से, X two Y two Z two belongs to W, ठीक है जी। देन तो हमारे पास क्या बन जाएगा, ये क्या है, एक्स वाई जेड, तो कैसे किया हुआ है, ये काम किया, दोनों को जोड़ के तीसरे को माइनस करना है, तो यहाँ से हम करेंगे एक्स वन प्लस के वाई वन माइनस के Z one is equal to zero, और दूसरा हमारे पास दो से मल्टीप्लाई करनी है इसकी, ठीक है, दो से दो कंडीशन हमारे पास है, तो टू एक्स वन प्लस के थ्री वाई वन माइनस के Z one is equal to zero, and ये तो काम हमने किस पे किया, सिर्फ X one Y one Z one पे किया, अभी काम same X two Y two Z two भी करेंगे, तो ये बनेगा एक्स टू प्लस के वाई टू माइनस के Z two is equal to zero, और टू एक्स टू प्लस के थ्री वाई टू माइनस के Z two is equal to zero, ठीक है। For A B belongs to R के लिए हम क्या करते हैं, नाउ ए यू प्लस के बी वी, इसको चेक करते हैं। तो हमने ले लिया यहाँ से ए, और यू की वैल्यू हमारे पास है X one Y one Z one plus के वी की वैल्यू हमारे पास है X two Y two Z two, तो मल्टीप्लाई करेंगे A X one A Y one A Z one, ठीक है, plus B X two B Y two B Z two, ठीक है जी, ये हमारे पास हो गया, राइट। तो इसको करेंगे कंपोनेंट वाइज एडिशन, तो ए एक्स वन प्लस के B X two, A Y one plus के B Y two, A Z one plus के बी जेड टू, इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। ये हमारे पास कोई कंपोनेंट आ गया, ये हमारे पास ए यू प्लस के बी वी, राइट, तो हमारे पास एक कोऑर्डिनेट आ गया है। तो यहाँ पे ये भी क्या करेगा, इससे आर से बिलोंग करेगा, ठीक है। तो अब हमें करना क्या है, अब हमें करना ये है कि जिस प्रकार से ये अप्लाई किया हुआ है, दो को जोड़ के हमारे पास क्या आता है, जीरो के इक्वल आता है, ठीक है। तो सेम काम हम यहाँ पे करेंगे। नाउ मैं ये काम यहाँ ऐसे भी कर सकता हूँ, अदरवाइज मैं क्या कर सकता हूँ, जो ये हमारे पास दे रखे हैं x one plus y one minus z one और ये हमारे पास टू एक्स वन प्लस के three y one minus z two z one, ठीक है, और ये हमारे पास दे रखे हैं, तो मैं डायरेक्ट यहाँ पे इन्हीं पे अप्लाई कर सकता हूँ ये चीज़ें, ठीक है। तो अभी हमारा आंसर क्या आ सकता है, जीरो के इक्वल दिखा सकते हैं उसको। तो हम यहाँ से इसको करते हैं, तो इसको कैसे किया हुआ है, एक्स प्लस वाई यानी फर्स्ट दो को ऐड किया हुआ है, थर्ड वाले को सब्ट्रैक्ट किया हुआ है। तो हम यहाँ से करेंगे ए एक्स वन प्लस के बी एक्स टू, ठीक है जी, plus a y one plus के बी वाई टू, और तीसरे को सब्ट्रैक्ट किया हुआ तो माइनस लगाएंगे, ए जेड वन प्लस के b z two is equal to मेरे पास क्या बने, जीरो, ठीक है जी। ये हो गया यहाँ से। एंड मैं ये भी प्रॉपर्टी लेके चलूँ साथ में, ठीक है जी, and two time a x one plus के बी एक्स टू, ठीक है जी। फिर क्या है, थ्री टाइम सेकंड का, three time second coordinate a y one plus के बी वाई टू, फिर माइनस के third a z one plus के b z two is equal to zero, ठीक है। मैंने यहाँ से दो को ले लिया एक साथ, इसको इसको एक साथ ले लिया, ठीक है जी। फिर काम हम यहाँ से सेम काम इसके लिए कर सकते हैं, राइट, ओके। तो इसको करते हैं सिंप्लीफाई यहाँ से हम, तो हमारे पास क्या बनेगा ये ए एक्स वन प्लस के b x two, a y one plus के b y two minus के जेड वन माइनस के बी जेड टू, ठीक है जी। तो हमें क्या चाहिए, ए वाले कोफिशिएंट है जहाँ पे ए कोफिशिएंट है उनको एक साथ कर लेते हैं, तो a x one plus a y one minus का ए जेड वन, ठीक है जी, प्लस फिर एक्स टू वाले बी वाले बी एक्स टू प्लस के बी वाई टू माइनस के b z two is equal to zero, ठीक है जी। एंड यहाँ से two a x one three a y one minus के a z one plus two b x two plus के three b y two minus के b z two is equal to zero, ठीक है। ये हो गया हमारे पास इतना काम। अब देखो ध्यान से, a x one plus a y one plus minus के जेड वन, तो यहाँ से ए कॉमन निकल रहा है हमारे पास, तो ए कॉमन निकाल देते हैं। ए कॉमन निकलेगा तो अंदर बचेगा हमारे पास एक्स वन प्लस के वाई वन माइनस के जेड वन, ठीक है जी, प्लस के बी कॉमन निकालेंगे तो x two plus y two minus के z two is equal to zero, ठीक है।
पहले इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, फिर इसको कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ से x one plus y one minus z one, तो x one plus y one minus z one इसकी वैल्यू क्या है, जीरो के इक्वल, तो पुट कर दें यहाँ पे ए जीरो प्लस के b x two plus y two minus के जेड टू, ये क्या है मेरे पास जीरो के इक्वल, तो ये आ गया हमारे पास जीरो, ठीक है। एंड अब दूसरी प्रॉपर्टी बात करते हैं यहाँ से, इसके लिए हम क्या करते हैं, ए कॉमन निकाल लेते हैं, अंदर बचेगा टू एक्स वन प्लस के थ्री वाई वन माइनस के जेड वन प्लस के बी कॉमन निकालेंगे टू एक्स टू प्लस के थ्री वाई टू माइनस के z two is equal to zero. तो two x one plus three y one minus z one ये हमारे पास है, इसके वैल्यू क्या है, जीरो के इक्वल है, तो ए इंटू जीरो प्लस के बी टाइम इसके वैल्यू ये हमारे पास into zero is equal to zero. तो हमारे पास यहाँ से इसको मैं नाम दे दूँ कोई इक्वेशन नंबर टू, ठीक है, यहाँ से ये हमारे पास एक ही लाइन में लिखे हुए हैं, तो इसको मैंने इक्वेशन नंबर टू नाम दे दिया। तो फ्रॉम वन एंड टू से तो देखो हमारे पास कंडीशन क्या होगी, सेटिस्फाई हो चुकी है, ठीक है जी, जो कंडीशन थी हमारे पास वो क्या होगी, सेटिस्फाई हो गई है। तो फ्रॉम वन एंड टू से ए यू प्लस के B V belongs to W where U V belongs to W and A B belongs to F, therefore W is a subspace of V. बस इतना सा काम करना है और क्वेश्चन खत्म, ठीक है। जल्दी से नोट कीजिए, फिर बात करते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट की। इसके बाद हमारे पास third part W is equal to x one, x two, x three such that x1 plus k x2 greater than is equal to 0, जहां पर x1, x2, x3 belongs to R, ठीक है, ये हमारे पास है। ये चेक करना है कि subspace बनाएगा कि नहीं बनाएगा। तो सबसे पहले देखो ध्यान से यहाँ पे एक चीज, x one, x two, x three, यहाँ पे कंडीशन क्या है, greater than is equal to zero, यानी फर्स्ट दो वेक्टर्स का एडिशन करने पे हमारे पास क्या आना चाहिए, greater than is equal to zero आना चाहिए। अगर ये यहाँ पे सिंपल इक्वल टू जीरो होता तो ये क्या बना देता, subspace बनाता, बट यहाँ पे ग्रेटर देन सिंबल आ गया है, इस वजह से ये subspace नहीं बनाएगा। क्यों नहीं बनाएगा उसकी बात करते हैं यहाँ पे। तो प्रॉपर्टी यहाँ पे कौन सी फेल होती है उसकी बात करेंगे, ठीक है जी, राइट। तो मान लेते हैं यहाँ पे W is not a subspace, ठीक है, लेट कर लेते हैं यू वेक्टर। यू वेक्टर लेते हैं हम यहाँ से कोई, मान लेते हैं कि ऐसे दो वेक्टर होने चाहिए उसके अंदर कि उनका सम करने पे हमारे पास क्या बन जाए, जीरो के इक्वल, ग्रेटर देन जीरो आए। ठीक है, तो मान लेता हूँ मैं यहाँ से एक थ्री ले लेता हूँ, हम्म, चलो यहाँ से मैं लेता हूँ एक फाइव ले लिया मैंने, एक यहाँ से ले लिया मैंने माइनस के टू, ठीक है, और तीसरा मैंने ये ले लिया, राइट। ये क्या करेगा, ये डब्ल्यू से बिलोंग करेगा। क्यों करेगा, क्योंकि हमारे पास X two plus X, X one plus X two यानी फाइव प्लस माइनस के टू, ये क्या आता है, थ्री आता है, और ये क्या हमारे पास ग्रेटर देन जीरो है। ठीक है, ये कंडीशन सेटिस्फाई हो गई। यू हमारे पास इससे बिलोंग करता है। ठीक है, आपको ये पता चल गया कि हमने यू यहाँ से डिसाइड कैसे किया, यू वेक्टर समझ आ गया क्या किया है। फर्स्ट दो का एडिशन क्या होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए, ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। तुमने दो ले लिए यहाँ से, फाइव और माइनस टू का ऐड करेंगे तो थ्री आता है, थ्री क्या है, ग्रेटर देन जीरो है। ठीक है जी, लेट एंड हम ए ले लेते हैं यहाँ से, मैं ले लूँ यहाँ से A is equal to minus one. ठीक है जी, ये बिलोंग करेगा हमारे पास किससे, आर से। नाउ इसकी मल्टीप्लाई करते हैं ए यू, हम बात करते हैं अब स्केलर मल्टीप्लिकेशन की। ठीक है, वेक्टर एडिशन तो हमारे पास सेटिस्फाई हो जाएगा, दो वेक्टर के दो नंबर हमारे पास क्या है, पॉजिटिव है, तो उनको ऐड करेंगे तो आंसर क्या आएगा, पॉजिटिव ही आएगा। ठीक है, बट यहाँ से अगर इनकी मल्टीप्लाई करते हैं ना हम, तो माइनस वन की मल्टीप्लाई करते हैं फाइव माइनस टू वन के साथ, तो ये बनता है हमारे पास माइनस फाइव टू और माइनस वन। बट ये तो हमारे पास डब्ल्यू से बिलोंग ही नहीं करता। क्यों नहीं करता, क्योंकि हमारे पास माइनस टू प्लस टू ये क्या आता है, माइनस थ्री, जो कि हमारे पास क्या है, लेस देन जीरो। ठीक है जी, तो यहाँ पे हमारे पास therefore W is not closed with respect to scalar multiplication. ठीक है जी, तो डब्ल्यू यहाँ पे क्या है, नॉट ए subspace. ये हमने यहाँ पे इसका एग्जाम्पल दिखा दिया। कोई प्रॉपर्टी फेल करती है तो हम उसका एग्जाम्पल दिखा देंगे कि हमारे पास इस एग्जाम्पल की वजह से प्रॉपर्टी फेल करती है। तो इन एग्जाम्पल्स को हम बोलते हैं काउंटर एग्जाम्पल्स। ठीक है, जो एकदम से क्या हो, बिल्कुल स्टिक बैठे वहाँ पे कि हमने तीर निशाने पे छोड़ दिया है और वहीं पे जाके टिक जाए। ठीक है, तो ये हमारे पास हो चुका है थर्ड पार्ट। जल्दी से नोट कीजिए, फिर बात करते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट की। ठीक है, तो इसके बाद हमारे पास फोर्थ पार्ट, W is equal to x one x two x three such that कि एक्स वन एक्स टू मेरे पास क्या आता है, जीरो के इक्वल आता है, तो x one x two x three ये बिलोंग्स करते हैं आर से। तो ये भी हमारे पास क्या है जी, Vector space नहीं बनाएगा। अब आप ये मत कहना कि जीरो जीरो पुट करेंगे सर ये जीरो बन जाएगा, ठीक है, वो किसके लिए है, वो लाइन की इक्वेशन के लिए, बट ये हमारे पास लाइन की इक्वेशन नहीं है। अगर बीच में प्लस होता है माइनस होता तो हम कह सकते थे कि Vector space बनाएगा, subspace बनेगा, ठीक है, बट यहाँ पे क्या है, प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट है तो ये फेल भी होनी चाहिए किसी न किसी पे, ठीक है जी। तो फेल किस पे हो गई है, ये हमारे पास W is not closed या W is not a subspace. क्यों नहीं है subspace ये, लेट सबसे पहले प्रॉपर्टी क्या चेक करते हैं, वेक्टर एडिशन की, ठीक है, उसके बाद scalar multiplication, vector addition check करते हैं। यहाँ पे एक वेक्टर ले लेते हैं यू, यू वेक्टर मैं ले लेता हूँ यहाँ पे कि नंबर ऐसा चाहिए हमें कि एक्स वन एक्स टू की मल्टीप्लाई करने पे जो मेरा आंसर है वो आंसर मेरे पास क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए, ठीक है जी। तो मैं यहाँ पे ले लूँ वन जीरो टू, ठीक है, एंड वी ले लिया मैंने यहाँ पे एक जीरो थ्री टू। चलिए ये मैंने कहाँ से बिलोंग करते हैं, डब्ल्यू से बिलोंग करते हैं। कैसे करते हैं, x one x two first दो वालों की मल्टीप्लाई मेरे पास क्या होनी चाहिए, जीरो होनी चाहिए। तो first x one x two की मल्टीप्लाई करो, क्या आता है, जीरो आता है। इसमें जीरो की थ्री की मल्टीप्लाई करो, क्या आता है, जीरो आता है, हाँ जी जीरो आता है, ठीक है। तो इनको ऐड करते हैं, now u plus के वी ऐड करेंगे, वन जीरो टू प्लस के जीरो थ्री टू ऐड करो, क्या बनेगा, one plus zero one, zero plus three three, two plus two four. ये तो मेरे पास डब्ल्यू से बिलोंग ही नहीं करता। क्यों नहीं करता, क्योंकि वन इंटू थ्री ये तो मेरे पास थ्री आता है, ये क्या है, नॉट इक्वल टू जीरो, ठीक है जी, समझ आया क्या है, वन और थ्री की मल्टीप्लाई मेरे पास क्या आती है, थ्री आती है जी, जबकि आना क्या चाहिए, जीरो आना चाहिए, जीरो नहीं आया है, इट मीन्स ये हमारे पास बिलोंग नहीं करेगा सब सबसेट से, यानी subspace से बिलोंग नहीं करेगा, तो हमारे पास डब्ल्यू से बिलोंग नहीं करता है। तो यहाँ पे हमारे पास therefore W is not closed with respect to vector addition, ठीक है जी। तो यहाँ पे डब्ल्यू क्या है, नॉट ए subspace, राइट। आपको समझ आ गया होगा। अब आपको यहाँ पे कोई डाउट नहीं आने वाला है इसके अंदर कि subspace को हम चेक कैसे करेंगे, कैसे पता लगाएंगे कि वो हमारे पास subspace बनेगा कि नहीं बनेगा। देखो सब सिंपल सी बात है कि सबसे पहले आप ये चेक कर लो कि हमारे पास क्या वो लाइन की इक्वेशन है या नहीं।
लाइन की इक्वेशन है तुम देखते ही बोल देंगे, अगर लाइन की इक्वेशन नहीं है उसके अलावा कुछ और है तो फिर हम क्या करेंगे, अपनी इन प्रॉपर्टीज को चेक करेंगे, ठीक है जी। यू को वी को ऐड करेंगे और ए वी ए यू की मल्टीप्लाई करेंगे, अगर वो हमारे पास सेटिस्फाई हो जाती है तो हम कह देंगे कि हमारे पास का ये vector subspace है, अदरवाइज subspace नहीं होगा, ठीक है जी। तो उसके लिए आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा कि क्या कोई ऐसा एग्जाम्पल है जो यहाँ पे इस चीज़ को फेल करता है, ठीक है, ऐसा आपको थोड़ा सोचना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि मैं यहाँ पे वेक्टर कुछ और भी ले सकता था, यहाँ पे मैं यहाँ पे जीरो जीरो ले लूँ, यहाँ पे जीरो जीरो ले लूँ, वो तो क्या करेगा, सेटिस्फाई कर जाएगा, ठीक है, एडिशन पे सेटिस्फाई करेगा, बट मैं तो एग्जाम्पल ये लिया ना, इस कंडीशन को देखते हुए, ठीक है, कुछ ऐसा सोचो कि हमारे पास कोशिश करो कि फेल हो जाए, राइट, तो बट यहाँ पे ये फेल हो गया, हो गया, ठीक है। तो अब बात करते हैं इसके नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास V be vector space over R cube, examine whether the following are subspaces of V और नॉट। हमारे पास सेम चीज़ दे रखी है ये भी, ठीक है जी। तो चलिए करते हैं इसकी बात। तो क्वेश्चन नंबर टू, फर्स्ट पार्ट हमारे पास W is equal to X Y Z such that X Y Z belongs to R and x square plus y square plus z square less than is equal to 1, ठीक है, ये हमारे पास है। तो अब ये बताना है क्या ये हमारे पास subspace बनाएगा कि नहीं बनाएगा। तो देखो यहाँ पे हमारे पास ये क्या है, x square plus y square plus z square less than is equal to 1 आ गया, ठीक है जी। क्या आ गया हमारे पास, ये less than is equal to 1 आ गया। तो यहाँ पे क्या करेगा, ये कंडीशन को फेल करेगा, less than condition, greater than condition, यहाँ पे subspace नहीं बनता जनरली, ठीक है। तो चलिए करते हैं बात, कौन सी प्रॉपर्टी फेल करती है यहाँ पे, उसकी बात भी करेंगे, ठीक है जी। लेट हम यू ले लेते हैं यहाँ से कि एक्स वाई जेड, इसको देखते हुए लेना है मैं, ठीक है। एक्स वाई जेड ले लिया, ये क्या करता है, बिलोंग्स टू डब्ल्यू, कि सच दैट हमारे पास कि x square plus y square plus के जेड स्क्वायर क्या जाए जी, less than is equal to 1 आ जाए, ठीक है। और मैं एक ए ले लेता हूँ, let A is equal to मान लिया मैंने 3 ले लिया, ठीक है, ए के लेंथ 3 ले ली, ये किससे बिलोंग करता है, ये आर से बिलोंग करती है, ठीक है। तो इसके मल्टीप्लाई करते हैं, स्केलर मल्टीप्लिकेशन नाउ, तो 3 मल्टीप्लाई एक्स वाई जेड, तो ये बनेगा मेरे पास three x comma three y comma three z, ठीक है जी। यहाँ से इसको देखो सेटिस्फाई करती है कि नहीं करती है, तो ये हमारे पास डजेंट बिलोंग्स टू डब्ल्यू, क्यों नहीं करती, देखो यहाँ से इसका स्क्वायर करो, थ्री एक्स का स्क्वायर प्लस के थ्री वाई का स्क्वायर प्लस के थ्री जेड का स्क्वायर, ये हमारे पास क्या आता है, थ्री, थ्री का स्क्वायर नाइन, अंदर बचेगा x square plus y square plus के जेड स्क्वायर। ये हमारे पास क्या है, not then less than equal to one, ठीक है जी। ये हमारे पास वन से छोटा नहीं होगा, राइट। हमारे पास क्या है, ये वन से छोटा नहीं होगा क्योंकि हमारे पास यहाँ पे क्या आ चुका है, नाइन आ चुका है, और नाइन का मल्टीपल यहाँ पे आप छोटा नंबर लेके चेक कर लो तो भी आंसर हमारे पास क्या आएगा जी, ग्रेटर देन वन आएगा। तो यहाँ पे हमारे पास W is not closed under scalar multiplication, therefore W is not a subspace। तो ये हमारे पास क्या है, subspace नहीं होगा, ठीक है। जल्दी से नोट कीजिए, फिर बात करते हैं नेक्स्ट पार्ट की। आपको पढ़ने में मज़ा आ रहा होगा तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बता सकते हो, ताकि मुझे पता चलता रहे कि आप मेरे साथ साथ पढ़ रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे हैं, आपको मेरा पढ़ाया हुआ समझ आ रहा है नहीं आ रहा है, कैसा लग रहा है, ठीक है। आप नीचे बता सकते हो मुझे, क्योंकि और तो कोई जरिया है नहीं अपना बात करने का कि हम बात कर सके डायरेक्ट, ठीक है। क्लास में होते तो बात कर सकते थे, तो पता चल जाता कि कौन आप में से स्टडी कर रहा है नहीं कर रहा है। तो हमारे पास नेक्स्ट है X Y Z such that x greater than is equal to zero. तो यहाँ पे देखो greater than is equal to zero देखते ही आपको समझ आ गया होगा कि ये हमारे पास प्रॉपर्टी सेटिस्फाई नहीं करने वाली है, ठीक है। तो ये subspace नहीं बनाने वाला, क्यों नहीं बनाने वाला उसकी बात करेंगे। subspace क्यों नहीं बनाएगा, कौन सी प्रॉपर्टी फेल कर जाएगी। अगर मैं यहाँ से एक्स लेता हूँ पॉजिटिव नंबर, ठीक है, बात करें सबसे पहले एडिशन की। अगर मैं यहाँ से फर्स्ट कोऑर्डिनेट अगर ये लेता हूँ, मान लेते हैं वन ले लिया मैंने, पॉजिटिव ले लिया, दूसरा वेक्टर ले भी उसका कोऑर्डिनेट मैंने पॉजिटिव ले लिया, उनको जब ऐड करेंगे फर्स्ट फर्स्ट कोऑर्डिनेट को, यानी पॉजिटिव पॉजिटिव क्वांटिटी को ऐड करेंगे तो आंसर क्या बनेगा, पॉजिटिव ही बनेगा। वो तो क्या कर जाएगा यहाँ पे, सेटिस्फाई कर जाएगा, ठीक है जी। बट फेल कहाँ पे करेगा, फेल करेगा स्केलर मल्टीप्लिकेशन में, ठीक है। तो let u is equal to मान लेते हैं हम टू थ्री फोर, ये किससे बिलोंग करता है, डब्ल्यू से, क्योंकि जो फर्स्ट हमारे पास कोऑर्डिनेट है ये टू, ये क्या है, greater than is equal to zero, ठीक है जी। लेट हम ए ले लेते हैं यहाँ पे, माइनस के टू ले लिया मैंने, ये किससे बिलोंग करता है, आर से बिलोंग करता है, फील्ड का एलिमेंट है। Now A U is equal to, तो माइनस के टू, टू थ्री फोर, ये क्या आएगा माइनस के फोर, माइनस के सिक्स, माइनस का एट। क्या डब्ल्यू से बिलोंग करता है? नहीं करता, क्योंकि हमारे पास यहाँ पे क्या होगा जी, माइनस का फोर लेस देन जीरो हो गया, इसलिए ये हमारे पास डब्ल्यू से बिलोंग नहीं करेगा। डब्ल्यू से बिलोंग नहीं करेगा तो therefore W is not closed with respect to scalar multiplication, ठीक है, स्केलर मल्टीप्लीकेशन। तो डब्ल्यू यहाँ पे क्या होगा, subspace नहीं बनाएगा, राइट। जल्दी से नोट कीजिए। इसके बाद हमारे पास third question, let V is equal to R cube, X Y Z belongs to R, so that the following subset of V are subspaces of V. आपको शो करना है कि हमारे पास क्या है, subspace बनाते हैं, ठीक है, बनाते हैं तो ए यू प्लस के बी वी डब्ल्यू से बिलोंग करता है, आपको शो कर देना है, ठीक है जी। तो चार पार्ट दिए हुए इसके अंदर, बिल्कुल सेम पार्ट है जो हमने ऊपर की है फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर ही, आप इसको अपने आप कर लेंगे, बिल्कुल आसान है। तो अब बात करते हैं आप इसके बी पार्ट की। थ्री का बी पार्ट हमारे पास है, let V be the vector space, V be the vector space of all polynomials, all polynomials in X of degree less than is equal to 5, ठीक है जी। और ब्रैकेट में लिखा हुआ है यहाँ पे इंक्लूडिंग द जीरो, कि यहाँ पे जीरो पॉलिनोमियल भी होनी चाहिए, जीरो नहीं होगी तो वहाँ पे वेक्टर एडिशन की बात कैसे कर पाएंगे, वहाँ पे फिर आइडेंटिटी फेल हो जाएगी, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे जीरो इससे बिलोंग करना होना चाहिए, ठीक है जी। तो ओवर द फील्ड क्या हो, हमारे पास फील्ड क्या क्या हुआ है, if f of x belongs to V, explain which of the following are, which of the following are subspaces of V, subspaces of V। हमें एक्सप्लेन करना है कि कौन सा हमारे पास V का subspace बनाएगा कि नहीं बनाएगा। तो W हमारे पास दे रखा है f of x such that coefficient of x cube is 0, ठीक है जी, ये हमारे पास दे रखा है।
V vector space है, किसका है, पॉलिनोमियल का है, जिसके डिग्री क्या होनी चाहिए, less than is equal to five, right, क्या होनी चाहिए, less than is equal to five, including to zero over the field क्या हो, if f of x belongs to V, explain which of the following are subspaces of V. इनमें से कौन सा हमारे पास subspace बनाएगा, ठीक है जी। तो यहाँ पे हमारे पास डब्ल्यू दे रखा है f of x such that coefficient of x cube is zero, ठीक है जी। तो बात करते हैं यहाँ से, let f of x g of x belongs to W such that coefficient of f of x, coefficient of x cube in f of x and in g of x is 0, ठीक है जी। हमने क्या ले लिया, एफ एक्स जी एक्स इस प्रकार से ले लिए कि इनका जो कोफिशिएंट है एक्स क्यूब का कोफिशिएंट एफ एक्स के अंदर जी एक्स के अंदर क्या हो, जीरो के इक्वल हो। तो यहाँ से तो एफ ऑफ एक्स प्लस की जी ऑफ एक्स ये क्या करेगा, डब्ल्यू से बिलोंग करेगा, ठीक है जी। तो because sum of coefficient of zero is again a zero, ठीक है। मान ले देखो मैं बात करता हूँ यहाँ पे, अगर मैं यहाँ पे जीरो इंटू एक्स लेता हूँ, ठीक है जी, एक्स क्यूब, और यहाँ पे जीरो इंटू वाई क्यूब लेता हूँ, ठीक है, तो इनको ऐड करो, zero into x cube plus के जीरो इंटू वाई क्यूब क्या बनेगा, जीरो इंटू एक्स क्यूब क्या जीरो, कोफिशिएंट की बात करें कोफिशिएंट जीरो है तो प्लस के जीरो, अगेन क्या बनता है हमारे पास, जीरो बनता है, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास एफ ऑफ एक्स प्लस के जी ऑफ एक्स, ये कंडीशन क्या हो गई, सेटिस्फाई हो गई। इसी प्रकार से लेट ए बिलोंग्स टू क्या हो, ए कोई एलिमेंट हमारे पास किससे बिलोंग करता है, क्या उसे बिलोंग करता है, तो ए एफ ऑफ एक्स ये भी क्या बनेगा हमारे पास, डब्ल्यू से बिलोंग करेगा, ठीक है जी। Because multiplication of any number with zero is again a zero, ठीक है जी। हमारे पास मल्टीप्लिकेशन ऑफ एनी नंबर, ठीक है, क्या के अंदर से कोई नंबर लिया हमने, उसके मल्टीप्लाई अगर हम जीरो के साथ करते हैं तो हमारे पास क्या आता है, जीरो आता है, राइट। तो यहाँ पे मैं बात करता हूँ, यहाँ पे एनी फाइनाइट नंबर लिख देता हूँ, ठीक है, क्योंकि अदरवाइज फिर आप एग्जाम्पल उठा के ले आए तो कि सर वन बाई जीरो, ठीक है, आप बोल सकते हो ऐसा, बट मैं कहूँगा फिर कि वन बाई जीरो क्या होता है कि जो हमारे पास रेशनल नंबर होते हैं पी अपॉन क्या होते हैं, जहाँ पे क्या क्या होता है, नॉन जीरो होता है, ठीक है। तो यहाँ पे एनी नॉन जीरो नंबर लिख सकता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये हमारे पास क्या बनाएगा, subspace बनाएगा। ये प्रॉपर्टी हमारे पास सेटिस्फाई हो गई है, ये प्रॉपर्टी हमारे पास सेटिस्फाई हो गई, हमने एडिशन की प्रॉपर्टी कर ली और स्केलर मल्टीप्लिकेशन की प्रॉपर्टी हमने सेटिस्फाई कर दी, शो कर दी, ठीक है। आप यहाँ से एक साथ प्रॉपर्टी भी शो कर सकते थे, एक ही property A F x plus के बी जी ऑफ एक्स वाले, राइट, तो भी हमारे पास आंसर आ जाता, therefore W is a subspace, ये काम आपको करना है, ठीक है, जल्दी से नोट कीजिए। इसके बाद हमारे पास second part, f of x is a polynomial of degree less than is equal to 3 और f of x is a zero polynomial. ये पार्ट मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ। Less than is equal to 3 के लेंगे पॉलिनोमियल, उनको ऐड करेंगे तो आंसर हमारे पास क्या आएगा, less than is equal to 3 ही आएगा, ठीक है जी। और मल्टीप्लाई करेंगे किसी स्केलर नंबर से तो उसका आंसर भी क्या आएगा, less than is equal to 3 आएगा, तो ये भी हमारे पास क्या बनाएगा, subspace बनाएगा। ये पार्ट आपके लिए छोड़ रहा हूँ। और इसके बाद बात करते हैं एक थर्ड पार्ट की, W is equal to f of x such that f of 3 हमारे पास क्या है, 0 के इक्वल आ जाए, ठीक है जी। ये पार्ट करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट पार्ट आपके लिए फिर बिल्कुल सेम काम करना आपको उसके अंदर। तो यहाँ से हमारे पास w डिफाइन कर रखा है f of x such that f of 3 करने पे हमारे पास क्या आता है, 0 आता है। मतलब फंक्शन के अंदर 3 पुट कर दो x के प्लेस पे तो आंसर क्या बने, 0 बने। तो मैं यहाँ से ले लेता हूँ कोई number, let f of x g of x belongs to 0, w such that कि एफ ऑफ 3 मेरे पास क्या आता है, 0 आता है एंड जी ऑफ 3 मेरे पास क्या आता है, 0 आता है, ठीक है जी। इनको ऐड करो तो एफ ऑफ एक्स प्लस के जी ऑफ एक्स, ये मेरे पास क्या करेगा, डब्ल्यू से बिलोंग करेगा कि नहीं करेगा, because f of 3 plus के f of 5 is equal to f of 3 की वैल्यू क्या है, 0 प्लस के 0, आंसर मेरे पास क्या आएगा, 0 आएगा। तो हमें क्या चाहिए, 0 ही चाहिए। तो ये क्या करेगा हमारे पास, डब्ल्यू से बिलोंग कर गया। अब बात करते हैं लेट ए बिलोंग्स टू हमारे पास क्या है, क्यू, ठीक है जी, ए क्या से बिलोंग करता है। मैंने अगर पीछे कोई ए लिखने में अगर आर लिख दिया हो तो गलती से तो आप उसको क्या लिख देना, ठीक है, क्योंकि ये हमारा फील्ड हमारे पास क्या है, क्या हो गया, मुझे ध्यान नहीं क्या लिखा, आर लिखा क्या लिखा, क्योंकि हम आर पे क्वेश्चन ज़्यादा कर रहे हैं। तो ए बिलोंग्स टू क्या हमारे पास है, तो now a f of x ये भी हमारे पास क्या करेगा जी, बिलोंग्स टू डब्ल्यू करेगा, क्योंकि हमारे पास a f of x is equal to a time f of x का वैल्यू यानी एफ ऑफ 3 हमारे पास क्या आएगा, 0 आ जाएगा, राइट। ये हमारे पास f of x g of x हमने लिया यहाँ से, तो हमने एडिशन दिखा दिया, स्केलर मल्टीप्लिकेशन दिखा दिया। तो हमारे पास ये किससे बिलोंग करता है जी, इसी डब्ल्यू से बिलोंग करता है। तो therefore W is a subspace of V. जल्दी से नोट कीजिए, फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की।
इसका फोर्थ पार्ट बिल्कुल सेम पार्ट है ऐसे ही, ठीक है, वो पार्ट आपको खुद ट्राई करना है, बिल्कुल ऐसे ही लिखना आपको उसके अंदर। अब बात करते हैं question number 4। If V is the vector space, V is the vector space of all real valued, all real valued functions of real variable defined, defined on 0 1, so that the following subsets of V are subspaces. ठीक है, फर्स्ट पार्ट हमारे पास है ऑल इवन फंक्शंस और सेकंड पार्ट हमारे पास है ऑल कंटिन्यूअस फंक्शंस। ठीक है, तो इसको करते हैं शो। हमारे पास ये so that the following subsets of V are subspaces, ये subspace बनाएंगे, ये हमें शो करना है। तो फर्स्ट पार्ट की बात करते हैं यहाँ पे all even function. Let W is equal to f of x such that f of x belongs to V and f of x is even function. अब इवन फंक्शन की बात करें तो इवन फंक्शन हमारे पास क्या होता है कि उसके अंदर अगर f of minus x put करते हैं तो भी आंसर मेरे पास क्या आता है, f of x आता है। ठीक है, and g of minus x put करेंगे तो भी आंसर क्या आएगा, जी ऑफ एक्स आएगा। मतलब क्या बात है कि अगर मैं माइनस टू की मल्टी का स्क्वायर करता हूँ तो आंसर मेरे पास क्या आता है, 4 आता है। ठीक है, बट यहाँ पॉलिनोमियल की बात कर रहे हैं तो उसका आंसर में ऐसा क्या मिलेगा, पॉजिटिव मिलेगा, राइट। कि f of minus x put करो या एफ ऑफ एक्स पुट करो, उसका आंसर अपना ऐसा क्या आएगा, सेम आएगा, इक्वल आएगा। ठीक है, तो यहाँ से बात करते हैं तो let f x g of x इससे बिलोंग करते हैं, बिलोंग्स टू डब्ल्यू। ठीक है जी, नो तो हम यहाँ से इसके लिए दो प्रॉपर्टी दिखाएं, एक बार वेक्टर एडिशन, एक बार स्केलर मल्टीप्लिकेशन। ठीक है, या हम क्या करें, यहाँ से एक प्रॉपर्टी दिखाते हैं कंबाइन।
तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ and a b belongs to, हमारे पास किससे बिलोंग करेंगे, a b of real valued function of real variable define so that the function, ठीक है जी। तो हमारे पास ये आर से बिलोंग करता है, ठीक है। तो अब यहाँ से now a f of x plus के बी जी ऑफ एक्स, ये हमारे पास क्या आएगा, a f of x plus के बी जी ऑफ एक्स। यहाँ पे है हमारे पास कुछ a f of x plus के बी जी ऑफ एक्स, ठीक है। ये हमारे पास क्या करेगा, बिलोंग्स टू डब्ल्यू करेगा, ठीक है, because sum of two even functions is again a again an even function. दो इवन फंक्शन को हम ऐड करते हैं तो उनका आंसर हमारे पास क्या आता है, अगेन इवन फंक्शन आता है। अगर मैं इवन नंबर की बात करता हूँ, टू हमारे पास है, दूसरा है फोर, इनको हम ऐड करते हैं तो आंसर हमारे पास क्या आता है, सिक्स आता है, ठीक है जी। तो इसी प्रकार हमारे पास ये क्या है, फंक्शन है। ये तो हमारे पास डब्ल्यू से बिलोंग कर गया। एंड हमें इसके लिए भी चेक करना है कि a of f of minus x plus के b of g of minus x, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या बनेगा, a f of minus x की वैल्यू किसके इक्वल है, एफ ऑफ एक्स के इक्वल है, प्लस के बी जी ऑफ एक्स के इक्वल है। ये भी क्या करेगा हमारे पास, डब्ल्यू से बिलोंग करेगा। Therefore W is a subspace of V, ठीक है जी। बस हमें इतना सा काम करना था और हमारा क्वेश्चन कंप्लीट। जल्दी से नोट कीजिए, फिर बात करते हैं पार्ट टू की, और यहाँ पे हमारे फिर हाफ एक्सरसाइज कंप्लीट हो जाएगी। तो बात करेंगे सेकंड पार्ट की। सेकंड पार्ट के अंदर क्या दिया हुआ है, ऑल कंटिन्यूअस फंक्शंस, ठीक है जी। F of x belongs to V and f of x is continuous function, ये हमारे पास है, ठीक है। तो एफ ऑफ एक्स वी से बिलोंग करता है, f of x continuous function है, तो इसके लिए हमें क्या दिखाना पड़ेगा, स्केलर यानी वेक्टर एडिशन दिखा दें। तो let f of x g of x belongs to W, ठीक है जी, ये डब्ल्यू से बिलोंग करते हैं, तो now f of x plus के g of x belongs to W, ये हमारे पास डब्ल्यू से बिलोंग करेगा because sum of two continuous function, is again a continuous function. दो कंटिन्यूस फंक्शन का अगर हम सम करते हैं तो हमारे पास क्या आता है, अगेन कंटिन्यूस फंक्शन आता है। ये हमारे पास कंटिन्यूस फंक्शन की प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। अगर आपको नहीं पता है तो आप चैप्टर वन जा करके देख सकते हो, फर्स्ट ईयर का भी और सेकंड ईयर का भी, फर्स्ट सेम थर्ड सेम का प्लेलिस्ट बनी हुई है वहाँ पे, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या डब्ल्यू से बिलोंग करता है, अलजेब्रा ऑफ कंटिन्यूस कंटिन्यूटी, ठीक है, उसके अंदर मिलेगी। अब दूसरी प्रॉपर्टी हमारे पास बची है, एक तो हमने चेक कर दी यहाँ पे वेक्टर एडिशन की, अब दूसरी प्रॉपर्टी हमारे पास है स्केलर मल्टीप्लिकेशन की, ठीक है जी। Let a belongs to R, ठीक है, तो now a f of x ये भी क्या करेगा जी, ये भी हमारे पास डब्ल्यू से बिलोंग करेगा, because scalar multiplication of continuous function is again a continuous function. तो ये हमारे पास डब्ल्यू से बिलोंग कर गया, एडिशन हो गया हमारे पास, स्केलर मल्टीप्लिकेशन हो गया हमारे पास, ठीक है जी। तो therefore W is a vector space, subspace, मैं लेता हूँ यहाँ पे W is a subspace of V. तो डब्ल्यू हमारे पास क्या हो गया जी, subspace हो चुका है किसका, वी के लिए। तो यहाँ पे हमारे फोर क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो करेंगे नेक्स्ट क्लास के अंदर। मिलते हैं जल्दी फिर, bye bye, take care, see you, thank you for watching.